नमस्कार, मैं हूं गीतिका पांडे और आप देख रहे हैं मध्य प्रदेश का number one news channel clean news MP. चलिए देखते हैं मध्य प्रदेश की सभी शाम तक की मुख्य खबरें फटाफट अंदाज में। उमा भारती ने दी बधाई, कहा ये जीत एक चुनौती और अवसर है एमपी को भारत का नंबर एक प्रदेश बनाने का। मध्य प्रदेश में एक बार फिर से भारतीय जनता पार्टी को जनता ने सरकार बनाने का मौका दिया। मध्य प्रदेश की पूर्व मुख्यमंत्री और स्पष्ट बोलने के लिए चर्चित उमा भारती ने प्रचंड जीत के लिए प्रदेश की जनता को बधाई दी, साथ ही पार्टी को नसीहत भी दी। उमा भारती ने ट्वीट कर प्रदेश में मिली जीत को पीएम मोदी की गारंटी और शिवराज सरकार की ladli behna योजना की जीत बताया। शिक्षकों अधिकारियों के लिए महत्वपूर्ण खबर, परीक्षा केंद्र पर नहीं ले जा सकेंगे मोबाइल। मध्य प्रदेश माध्यमिक शिक्षा मंडल द्वारा दसवीं और बारहवीं की बोर्ड परीक्षाएं फरवरी में आयोजित की जाएंगी। इस बार दसवीं और बारहवीं की परीक्षा के दौरान मोबाइल पूरी तरह से प्रतिबंधित रहेगा। यहां तक कि केंद्र के अध्यक्ष, शिक्षक और कलेक्टर भी मोबाइल नहीं रख सकेंगे। एमपी में बीजेपी के क्लीन स्वीप पर बोले शिवराज, न कांटा मिला न टक्कर, कहा कोई एंटी इनकम्बेंसी नहीं थी। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि इस बार बीजेपी ने अभूतपूर्व जीत हासिल की है। रविवार देर शाम तक मध्य प्रदेश में तस्वीर एकदम साफ हो गई और बीजेपी की प्रचंड जीत का दावा सही साबित हुआ। इस जीत के बाद शिवराज सिंह चौहान मुख्यमंत्री निवास पर अपनी पत्नी श्रीमती साधना सिंह के साथ कार्यकर्ताओं से बात करते दिखे। पेट्रोल डीजल के नए रेट जारी, मध्य प्रदेश के कई जिलों में बदल गए दाम। सोमवार को एमपी के ज्यादातर जिलों में ईंधन के भाव स्थिर हैं। भोपाल में पेट्रोल का भाव एक सौ आठ दशमलव छह पांच रुपए प्रति लीटर और डीजल का तिरानवे दशमलव नौ शून्य रुपए है। इंदौर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव पांच आठ रुपए है। डीजल तिरानवे दशमलव आठ छह रुपए प्रति लीटर में बिक रहा है। बीजेपी में सीएम को लेकर काउंटडाउन शुरू, kamalnath ने बैठक बुलाई। मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव के रिजल्ट के बाद भाजपा में मुख्यमंत्री के चयन को लेकर भोपाल से लेकर दिल्ली तक हलचल तेज हो गई। भाजपा के सभी केंद्रीय पदाधिकारी और मंत्री दिल्ली पहुंच गए। आज देर शाम तक भाजपा संसदीय दल की बैठक हो सकती है। जबलपुर शहडोल संभाग के जिलों में आंधी पानी के आसार, भोपाल में भी बारिश। मध्य प्रदेश के ज्यादातर शहरों में सोमवार सुबह कोहरा और धुंध छाई रही। भोपाल में सुबह नौ बजे के बाद कोहरा छटा, लेकिन धुंध बनी हुई है। बंगाल की खाड़ी में उठे चक्रवाती तूफान मिचोंग का असर मध्य प्रदेश के शहडोल, जबलपुर संभाग और आसपास होने की संभावना है। एमपी में भाजपा के 27, कांग्रेस के 60 विधायक हारे, मंत्री नरोत्तम कमल की हार ने चौंकाया। चुनाव में मोदी इफेक्ट और ladli behna इंपैक्ट दिखा। इसके बावजूद भाजपा के निन्यानवे विधायकों में से 27 और इकतीस मंत्रियों में से 12 हार गए। तीन केंद्रीय मंत्रियों में फग्गन सिंह कुलस्ते, चार सांसदों में गणेश सिंह भी हारे हैं। सिंधिया समर्थक 19 कैंडिडेट में से 9 नहीं जीत पाए। नरोत्तम मिश्रा, कमल पटेल की शिकस्त ने चौंकाया।
सुपड़ा साफ होने के बाद कांग्रेस के सामने संगठन संभालने की चुनौती। इंदौर ने भाजपा को प्रदेश में सबसे बड़ी जीत का तोहफा तो दिया ही, विधानसभा के लिए अब तक की सबसे बड़ी विधायकों की टीम भी सौंप दी। तीस वर्षों के बाद इंदौर जिले में भाजपा ने क्लीन स्वीप लिया है। सोलहवीं विधानसभा के गठन की तैयारियां शुरू, नए विधायकों के स्वागत। विधानसभा चुनाव के परिणाम की घोषणा के एक दिन बाद प्रदेश में सोलहवीं विधानसभा के गठन की तैयारियां शुरू हो गईं। इसको लेकर भोपाल में विधानसभा सचिवालय में अधिकारियों की बैठक हो रही है। विधायकों के निर्वाचन की प्रक्रिया की लिखित जानकारी आज शाम तक चुनाव आयोग की ओर से विधानसभा सचिवालय को मिल जाने की उम्मीद है। लोकसभा चुनाव के लिए बड़ा संदेश है मध्य प्रदेश का परिणाम। मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव का परिणाम चार पांच महीने के बाद प्रस्तावित लोकसभा चुनाव के लिए एक बड़ा संदेश है। मतदाताओं ने स्पष्ट कर दिया कि जाति धर्म के आधार पर राजनीति करने वाले दलों को अब इस गंदी प्रवृत्ति से बाज आ जाना चाहिए। मतदाताओं ने सुशासन, राजनीतिक स्थायित्व, विकास और राष्ट्रहित को सर्वोपरि मानकर मतदान किया।
तो ये थी शाम तक की मुख्य खबरें। रोजाना ऐसे ही मध्य प्रदेश से अपडेट रहने के लिए Clean News एमपी को अभी सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।